और डेरी के लिए सबसे बढ़िया है उसका रिकॉर्ड है पन्जाब में 68 का गया है लाश्टी इसी एर में जो है रिकॉर्ड नमस्कार दोस्तों आज हमारे साथ मन्पृत सिंग जी जूड़े हैं जो कि डेरी फार्मिंग बिजनेस में काफी एक्टिव हैं हमें अपना वक्त देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया नमस्कार कुछ क्वेश्टेंस हैं थोड़ा आंसर चाहता हूं आपसे जी जी से कोई भी डेरी फार्मिंग बिजनेस डाट करनेक्स पहले उसमें काउज या फे कोई भी कैटल जो हम खरीते हैं उसमें क्या क्या चे जियान रखना होता है कि सबसे मली चोई है कि अपने घर के लिए या फार्मिंग के लिए अगर आप या काम करना चाहते हैं थिक है तो देखे फिर तो एक एचफ काई लेना सब्सक्राइब कर सकते हैं और बच्चों के लिए सबसे बड़ी है है एक जी एचेफ में काफी मतलो उसका रिकॉर्ड है पंजाब में 68 का गया है लास्टी इस सब्सक्राइब का जी और यहां पर काफी मतलो हाई ब्रीड में आपको मिल जाएगा चेफटाओ ब्रीडिंग होती है पंजाब में पॉफी हाई लेवल को पर ठीक है ना उसमें प्रॉपर मतलो एक जेनरेशन टाइप हो गया ना जैसे मतलो एक ही गाय का उसके आगए बच्च पिर उसका अगर बच्चे शुपर कैसे तयार की जाता है यह बहुत कुछ ऐसा ओके इंपोर्टेंग मतलों हमें किस पे फोकस जादा खरते हैं स्टाटिंग इनिसिल फियज में ब्रीडिंग के उपर क्या मिल्किंग के उपर एक अगर ने अगर आपने दोनों चीज़े एक साथ करने तो ब्रीडिंग प्लस मिल्किंग दोनों पर काम किजिए अगर आप मतलब फर्स्ट टाइम काम कर रहे हो जैसे कुछ ऐसे लोग होते हैं कि उनका मतलब स्टार्ट अप करना होता है जैसे डैरी फार्मिंग में वह जैसे कुछ बड जी जी क्योंकि उस साइड में अगर आप जाओगे तो काफी जितना ज्यादा दूद देगी गाए उतना ज्यादा देखती होता है इसमें तो इसकी फिर केर भी उसी साब से रखनी बड़ती है मतलब मैं मिल्किंग पर फोकस करना चाहिए मिल्किंग में मतलब हम भुड़ा क्रॉस बिल्ट भी अपले सकते हो वह सही रहेगा तो ना क्योंकि जो हाई-टेक फार्म होते हैं ना उनमें मतलब प्रोपर केर करी जाती है निमल की जो जैसे को सिंगल बंदा आपने जैसे को दस काई लेगा है को बंदा ठीक है ना एक शैट डालके वो काम शुरू कर रहा है तो उसमें एक संगल मैन को तो काफी ज्यादा देखते हैं उसके प्रोपर मैन पावर चाहिए प्रोपर डॉक्टर ट्रीटमेंट चाहिए ना टाइम-टू-टाइम उसका डाइट चाहिए काफी कुछ उसमें होता है मतलब जब वह इंसान करता है तो दिरे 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 इस पने बात की तो यह शेड मैनेजमेंट डेरी फान में क्या रोल प्ले करता है पंजाब में मतलब जो शेड होते हैं नॉर्मल होते हैं कि वह उपर से टीन टाइप होता है ठीक है ना पिलर खड़े करते हैं उनमें फोगर लग जाते हैं कुछ जगह पर लोग टीटो का बनाते हैं ठीक है पहाड़ी एरिये में चले जातरा आपको इंटो बाला मिलेगा कुछ जगह पर बैंबू का बनता है अगर आपके कहीं कुछ अलग अलग स्टेट में अलग टाइप की सिस्टम होते हैं जैसे बैंबू काफी सस्ता पड़ता है ठीक है उसमें फोगर लगा कर अच्छे से मतलों रख सकते हो ठीक है और जो टीन वाला है वो सबसे बड़ी है टीक है जो स्टील टाइप बलू होगए टीन होते हो मतले यह बैंबू अगर से कंपरेटिव लिश यह टीन वाले ज्यादा बेटर होते हैं अहां ज्यादा मजबूत होते हैं और इसर वह जो गाय को जो चारा खिलाते हूं जो शीलेज और ड्राइज इन दोने में डिफरें होता है और दूसरी तरफ पातर अगर अगर हैं तो यह हैं ऑर मील्किन कैपसिती में देखर इन्सान को सूखिए सबजी रोज-क-रोज कुलाते रहेंगे वह उसको उन्हां हां हम्तियों है हं अगर अगर रोज-क-रोज में आपको एक法या सूखी सबजी खाते रो सूखही ख तरी वाला भी खाना चाहिए तो मिक्स में चलना चाहिए क्योंकि यह गाय का मुट्स फिंग खाने से बहुत अच्छा होता है इतना खुला रहेगा और खाने को जैसे उसको हरे पर बहुत बढ़िया रहता है तो अगर आप एक कंपनी के लेवल पर काम कर रहे हो ना आप पर हरा मिलते ही यह घंग है और रहे जिरी फोडर बिलकुल नहीं मिलता वहां पर शूखा मिलता है हा इसी लिए फिर वहां के इसापका डाइड चार्टर अलग होता है जैसे पंजाब में हर चीज आ बेले वैले बहां पर इंभ अले यह वेलेवले हैं जैले जी बहुत बह तो इसी में फीड मेनेजमेंट जो होता है उसमें कॉस्ट कटिंग के उपर आपके क्या विव्यूज है मतलब देखिए सबसे में बात तो यह है कि आज के टाइम में लोगों को काफी लोगों को इस डेरी लेंड में पता ही नहीं है भी एक गाय को कितने डाले मैकसिमम और कितना हरा डालना है कितना ड्राइफ डालना है इस चीज़ के बारे में बहुत कम लोगों को मालू मैं इसलिए इसमें ऐसा है कि जैसे अगर आपके पास में ली अगर आपके पास पी पैरावेट या डॉक्टर की फेसिलिटी है ठीके ना हाँ में अप एक आठ से दस केरह किलो के हिसाब से ग्रीव बढ़ता है आठ दस किलो आठ तस किलो या थोड़ा ज्यादा राइफ और पड़ता है तूडी बोलते है इसको अन्गे और इसमें साहिले जोता है ठीक है और फीड होता है जाए सब कर सब्सक्राइब को चैनिमल है एनिमल की कि अपने देख लिए कि दूट दे रहा है पांसाथ किलो फेर के लिए और उसकी मतलो हैं जो काफी वीक है कि कह दे जैसे हम कह देते हैं हड्डियां दिख रहे हैं पहले वाप उसको खाना खिला के उसको तकड़ा तो करोगे ना फिर उसके बाद जब वह एनिमल आपका दिख देखे ला उसको आप सुबह डाल दिया शाम को डाल दिया दुपहर को कुछ दिया ही नहीं पानी वानी देना बहुत जरूरी है पानी कि अभी गर्मी का टाइम है मतलो आपके जहां पर खड़े हैं उसके नजदीक जैसे आप दुपहर में तीन टाइम चार ताइम तो पान यह सीजन वाइज कुछ इंपक्ट प्रता है कि अब आपना बाद के अब अब में गर्मी में थोड़ा दूद कम हो जाता है कर दोद कम होता है किंगी जैसे पड़ेगा तो इनसान का भी जैसे हम लोग निकलते हैं अब डली में निकल जाओ कितना गर्मी अभी सब जगा पे देख लो नौर्थ साइड में कितना गर्मी है अगर आप मतलों पूरा-पूरा दिन घूमते रहोगे एक जगह से दूसरी तो यह गर्मी के मौसम में यह कंपारेटिव लिए अगर हम देखे तो सर्दी के मौसम में ज्याद़ देती हैं राइट अगर आप डैरी फारम के लिए कर रहे हो अगर आपके बास बड़ी एक्विक्मेंट आज जैसे उनके लिए मतलो अपने कोई उनकी जैसे जहां पर रह रहे हैं अगर वह जगह ठंडी है जैसे फोगर से सबके हम वह अगर आप कर रहे हो तो थोड़ा से अनिमल को रहता है ठीक ना उससे भी काफी मतलों हेल्प मिलती है तो नॉर्मल जगह करने में बस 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 जैसे मेशिन के बाद से इसे बात करने जाएंगे जो नहीं मेशिन से आज रहे हैं जैसे शाफ कटर में कुछ वेरेटीज आ रहे हैं जैसे आपने फॉगर बात की पिलेट मेशिन इन सब का क्या रोल पड़ता मतलब इंपक्ट क्या होगा यह डेरी फार्मिंग के उपर क्य का मसान कर देती हैं लेबर का मतलों का मसान है ठीक ना इस ट्राइप से जैसे आप मिल्किन मेशिन नहीं लगा लो अगर आप बीस लिटर वल्ली गाय का दो निकालने लग जाओगे तो कम से एक बंदाय निकालेगा तो पंदरा से बीस मिनट लगेगा हां टाइम कंजूम हा